हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Anjali News Corner में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। बहुत छोटी लिस्ट है मेरी ख्वाहिशों की, पहली भी तुम और आखिरी भी तुम हो। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। बड़ी अजीब सी है शहरों की रोशनी, उजाले के बावजूद चेहरे पहचानना मुश्किल है। जो व्यक्ति हर पल दुख का रोना रहता है, उसके द्वार पर तो खड़ा सुख बाहर से लौट जाता है। फिकर, ख्याल, इज्जत देने वाले नसीब से मिलते हैं, कद्र कीजिए। आज का इंसान सच्ची बातें दिल पे नहीं लेता और झूठी दिमाग पे ले लेता है। किसी का सरल स्वभाव उसकी कमजोरी नहीं होता। संसार में पानी से सरल कुछ भी नहीं है, लेकिन उसका बहाव बड़ी से बड़ी चट्टान के भी टुकड़े कर देता है। असल में वही जीवन की चाल समझता है जो सफर में धूल को गुलाल समझता है। मेरे अपनों ने धक्का मारा मुझे डुबाने के लिए, फायदा ये हुआ साहिब, मैं तैरना सीख गया। मुझे गिरते हुए पत्तों ने ये समझाया है कि बोझ बन जाओगे तो अपने भी गिरा देते हैं। इंसान ही इंसान का रास्ता काटता है, बिल्लियां तो यूं ही बदनाम है। शेर खुद अपनी ताकत से राजा कहलाता है, जंगल में चुनाव नहीं होते। तजुर्बे ने शेरों को खामोश रहना सिखाया है, क्योंकि दहाड़ कर शिकार नहीं किया जाता। जो उड़ने का शौक रखते हैं वो गिरने का खौफ नहीं रखते। बरसात गिरी और कानों में इतना कह गई कि गर्मी किसी की भी हो हमेशा नहीं रहती। जिंदगी जला ली हमने जब जैसी जलानी थी, अब धुएं पर तमाशा कैसा और राख पर बहस कैसी। एक बार अगर किसी इंसान पर से भरोसा उठ जाए तो फिर वो जहर खाए या कसम, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर नीयत अच्छी हो तो नसीब कभी बुरा नहीं होता। तजुर्बे ने एक ही बात सिखाई है, नया दर्द ही पुराने दर्द की दवाई है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग रहने वाला है वो रहेगा ऑरेंज कलर, और जो भाग्यशाली अंक है यानी कि लकी नंबर वो तीन रहने वाला है। हर बात को जांच परख कर ही आज आपको आगे बढ़ना होगा, यही सितारे आपकी ओर इशारा कर रहे हैं। परिवार या करीबी रिश्तेदारों को व्यक्तिगत योजनाओं के बारे में ज़्यादा बातें मत बताइएगा।
आपकी उम्र के हिसाब से आप ज़्यादा समझदार हैं। इस बात का अनुभव आसपास के लोगों को आ सकता है। बिगड़ती हुई बातों को ठीक करने में आपके वक्त के साथ आप अपनी ऊर्जा खो रहे हैं। अपने दायरे से निकलकर दूसरों की मदद करना आज आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है सकता है, क्योंकि आज जो है आप इस चीज़ से अपना ही काम लेट कर सकते हैं, बिगाड़ सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना काम कंप्लीट करना है, तभी आप दूसरों की मदद कीजिएगा। इसलिए पहले जो प्रेफरेंस है वो सबसे पहले आप खुद को और अपने काम को दीजिए। आज आप सभी कार्य को बहुत ही बेहतर ढंग से करने में काफ़ी जो है अच्छे फील कर पाएंगे, सक्षम रहेंगे। साथ ही में आपकी जो दबी हुई कोई प्रतिभा है उसे लोगों के समक्ष उजागर हो सकती है। साथ ही में जिससे आपका जो आत्मविश्वास है वो काफ़ी हद तक बढ़ सकता है। मान सम्मान में भी काफ़ी वृद्धि होती नजर आ रही है। घर की सुख सुविधाओं से रिलेटेड आप कोई चीज़ खरीद सकते हैं, जैसे कि टीवी, रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, ये सब बड़ी बड़ी चीज़ें आप खरीद सकते हैं आज के दिन। परिवार के जो साथ आप टाइम स्पेंड करेंगे वो काफ़ी यादगार साबित हो सकता है। आज का दिन आपको ऐसा लगेगा कि जैसे पुरानी यादें फिर से ताज़ा हो गई हैं, पुराने दिन फिर से आ गए हैं। आज जो है किसी इम्पॉर्टेंट व्यक्ति के साथ किसी विशेष मुद्दे को लेकर कहा सुनी भी होने की शंका बन रही है। कभी-कभी आप बहुत ही उत्तेजित हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा ओवर एक्साइटेड, तो ऐसा मत कीजिएगा और जल्दबाजी जैसा स्वभाव आपके लिए परेशानी का कारण जो है वो बन सकता है। साथ ही में सितारे ये भी कहते हैं कि आज जो है अपने स्वभाव पर आपको काबू करना होगा। परिवार से मनचाहा साथ ना मिलने की वजह से आज आप पर बना बोझ आपको और भी भारी लग सकता है। स्ट्रेस होगी, स्ट्रेस की वजह से जो है आप काम को भी आखिरी वक्त पे टाल सकते हैं। ऐसा करने से परहेज करना होगा क्योंकि काम बहुत ज़रूरी है, वो पहले करना है और जो आपका स्ट्रेस है वो आपको नहीं लेना है। युवाओं को पैसों की चिंता आज ज़्यादा हद तक सता सकती है। अच्छे अवसर पाने के लिए संयम का रखना बहुत ज़रूरी है। आज आप में से कुछ लोग जो हैं दूर की यात्रा कर सकते हैं या इसे अंतिम रूप दे सकते हैं। किसी खास काम के लिए पर्याप्त बाहरी सहयोग आपको मिल सकता है। आज आपको काफ़ी मात्रा में आराम भी करना चाहिए, तभी आपकी बॉडी के लिए ठीक रहेगा। आज दिनचर्या की गतिविधियों से हटकर किसी इंपॉर्टेंट बात को गहराई से जानने के लिए समय स्पेंड करेंगे और अध्यात्म से जुड़े विषयों में विशेष रुचि लेंगे, इंटरेस्ट लेंगे। अगर पैतृक संबंधी कोई मामला रुका हुआ है तो आज किसी के बात करने से कोई इंसान ऐसा होगा जो इस चीज़ को आपका हल कर सकता है। नज़दीकी संबंधी या फिर मित्र से किसी बात को लेकर संबंधों में अगर कटुता आ रही है तो सुलझाना आपका मेन मोटिव रहना चाहिए। सावधान रहिएगा, कोई गुप्त बात किसी को मत बताइएगा अपनी, स्पेशली पर्सनली बात। धार्मिक पुस्तकों का अध्ययन या किसी धार्मिक स्थल पर जा सकते हैं आप, जिससे जो है आपका जो मानसिक शांति है वो आपको काफ़ी हद तक मिल सकती है। आज आपको इतिहास की नई नई बातों के बारे में भी पता लगेगा जिसके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना था।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर की। तो बिजनेस और करियर कहता है कि बीमा, शेयर्स, इन सब चीज़ों से जो लोग व्यापार करते हैं, जुड़े हुए हैं, उन वो आज ज़्यादा ही कुछ बिजी रहने वाले हैं। लेकिन हाँ, बिजी रहने के साथ साथ आज आप काफ़ी हद तक मुनाफा भी कमा पाएंगे। अगर वे व्यावसायिक स्थल पर कुछ बदलाव करने के आप मन बना ही रहे हैं, मूड बना चुके हैं, तो ज़रूर कीजिए, लेकिन आपको रूल्स एंड रेगुलेशन का पालन भी करना होगा, तभी आप चीज़ें ये सब कर पाएंगे। ऐसा करना आपकी आर्थिक स्थिति को और भी बेहतर बना सकता है। आज काम के हिसाब से पूरा पैसा ना मिलने की वजह से कई लोगों को जो उदासी छाई जा सकती है, यानी कि अगर देखा जाए तो मिला जुला समय कहा जा सकता है बिजनेस और करियर वालों का। इनकम के जो है नए नए स्रोत आपको मिलेंगे, खुलेंगे। अगर आपने किसी नवीन कार्य के शुरू करने से रिलेटेड कोई प्लानिंग बनाई है तो उस पर आपको फ़ौरन अमल करना होगा। सफलतादायक जो है वो योग बने हुए हैं। नौकरी पेशा व्यक्तियों के लिए भी परिस्थितियां बहुत ही बढ़िया कही जा सकती है। आज उच्च अधिकारियों के साथ आपके बहुत ही मधुर संबंध बनते नजर आएंगे। काफ़ी हद तक आपको फ़ायदा पहुंच सकता है। नौकरी से जुड़े अवसर दोस्तों के द्वारा उपलब्ध हो सकते हैं। आज आपको कहीं से भी किसी भी तरह की मदद भी मिल सकती है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात करते हैं आज के लव लाइफ की। लव लाइफ कहती है कि पारिवारिक वातावरण बहुत ही खुशनुमा रहेगा। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद और स्नेह परिवार पर बना ही रहेगा। आज जो है भगवान की विशेष कृपा आप पर बनी रहेगी। साथ ही में पति पत्नी के लिए एक दूसरे का सहयोग बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा आज के दिन। आर्थिक स्थिति जो है आज उसमें मनचाहा बदलाव ना आने की वजह से विवाह से जुड़ा फैसला भी बदला जा सकता है। अपने विशेष कार्य में जीवन साथी की सलाह ज़रूर लीजिएगा। आपको बहुत ही उचित समाधान मिल सकते हैं और आपकी जो कार्यक्षमता है उसमें भी इजाफा देखने को मिल सकता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के हेल्थ के बारे में। हेल्थ कहता है कि जुकाम, खांसी, नज़ला वगैरह या गला खराब हो सकता है, ऐसी दिक्कतें आ सकती हैं। तो अपना जो इम्यूनिटी सिस्टम है उसको ज़रा स्ट्रांग कीजिए। इसके लिए आप देसी चीज़ों का सहारा ले सकते हैं, आयुर्वेदिक चीज़ों का। आज वाहन को ज़्यादा तेज़ी से मत चलाइएगा, वरना गिरने की संभावनाएं बन रही है। पेट से जुड़ी बीमारी का हल निकल सकता है, लेकिन थोड़ा वक्त लगेगा। कुछ समय से चल रही माइग्रेन जैसी परेशानी में आपको काफ़ी हद तक राहत महसूस हो सकती है। बदलते मौसम से अपना बचाव खुद ही करें तो ही बेटर रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। चलिए बात करते हैं आज की अंत में विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय कहता है कि आज आपको सूर्य उपासना ज़रूर करनी चाहिए और हाँ, गायत्री मंत्र का जो पाठ है वो ज़रूर करना चाहिए। साथ ही में आज पीली चीज़ों का दान करना बहुत ही बढ़िया और फ़ायदेमंद रहेगा। जो पीली चीज़ें नहीं कर सकते हैं वो जो सेकंड प्रेफरेंस है, आप वाइट चीज़ों को दीजिए, सफ़ेद चीज़ों का दान भी ठीक रहेगा, लेकिन अगर आप पीली करते हैं तो ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।